Hello students, previous class में हमने डेटाबेस का कॉन्सेप्ट और काफ़ी सारी चीज़ें हमने देखी थी। एसक्यूएल क्या है, एसक्यूएल के एडवांटेज क्या है। तो अब जैसे एसक्यूएल के एडवांटेज मैंने बताया था, मैं थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ कि एसक्यूएल होता क्या है। आ, और माई एसक्यूएल का introduction तो मैं आपको दे चुका था। माई एसक्यूएल में एसक्यूएल जो डेटाबेस लैंग्वेज पार्ट है, तो ये जो डेटाबेस लैंग्वेज पार्ट है, ये एसक्यूएल हर आरडीबीएमएस में अवेलेबल है। Every relational database management system है एसक्यूएल। और आरडीबीएमएस कौन कौन से होते हैं? जैसे हम अगर उस चीज़ को समझें कि माई एसक्यूएल, एक बार अगर वापस थोड़ा सा हम माई एसक्यूएल के बारे में पढ़ें तो प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ी था ये, हम जस्ट एक इसको रिवाइज कर रहे हैं कि पॉपुलर है, ओपन सोर्स आरडीबीएमएस है और हैंडल लार्ज डेटाबेस को करता है, लार्ज डेटाबेस को हैंडल करता है और वैसे तो फ्री है, और अगर आप इंटरप्राइज एडिशन परचेस करना चाहो तो कर सकते हो, तो ओरेकल से काफ़ी चीपर पड़ता है ये और रिलायबल है। ये हमने बेसिक चीज़ें प्रीवियस लेक्चर में हमने देखी थी, ये और चीज़ें हैं <clears throat> जिसको हम देख रहे हैं। इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि ये ओपन सोर्स है, और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट बात जो और है वो ये है कि ये स्वीडिश कंपनी का प्रोडक्ट है और इजी है, लेंदी नहीं है, सबसे इम्पोर्टेंट बात। तो ये एक शॉर्ट ब्रीफ बहुत बढ़िया introduction है जिसको हम बोल सकते हैं कि एक प्रॉपर वे में दिया गया है। रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, data stored in a column with attributes. Column और एट्रीब्यूट का मीनिंग एक ही होता है, ध्यान रखना। Row is collection of columns, और वैसे टेबल जो होती है, टेबल की डेफिनेशन होती है रो और कॉलम को कॉम्बिनेशन, और डेटाबेस जो होता है वो डेटाबेस के अंदर काफी सारी टेबल्स होती हैं। और आरडीबीएमएस कौन कौन से होते हैं? आरडीबीएमएस आपके <clears throat> SQL, MySQL, SQL Server, Oracle, MS Access, ये सब आरडीबीएमएस होते हैं। MySQL, SQL Server, ये सब आरडीबीएमएस होते हैं। ये आरडीबीएमएस के प्योर नाम है। अब जितने भी आरडीबीएमएस है उसी के अंतर्गत एसक्यूएल होता है, जिसको बोला जाता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। अब हम उस पर आ रहे हैं। MySQL तो ये इंट्रोडक्शन था किसका, आरडीबीएमएस का। अब हम आ रहे हैं MySQL पे, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। एसक्यूएल को जो है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज बोला जाता है। मैं इसका फुल फॉर्म लिख रहा हूं, structured query language, structured query language. तो ये इसके अंदर क्या होता है, क्वेरी चलती है। क्वेरी मतलब आप जो भी डेटाबेस में इंटर करते हो वो उसके अकॉर्डिंग चीजें इन्वॉल्व होती है और वो चलती है। SQL is database language design for the retrieval management of data in a relational database. SQL is the standard language for database management system. तो स्टैंडर्ड लैंग्वेज है जो डेटाबेस को मेंटेन करते हैं, और सारे RDBMS like Oracle, MySQL, Access, SQL Server, ये सभी आरडीबीएमएस में एसक्यूएल का यूज होता है। इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। फिर वही चीज यहां भी, ये स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज, ये जो आपने ये देखा ना, ये SQL as standard database language, ये कॉमन है सब जगह। आगे बढ़े हम। Structure query language is used for accessing, manipulating and community communicating with the database. मतलब इसमें एग्जैक्टली क्या होता है, डेटाबेस क्रिएट करना, टेबल क्रिएट करना, टेबल ड्रॉप करना, टेबल डिलीट करना, टेबल में अल्ट्रेशन करना, टेबल में चेंज करना, रिकॉर्ड, जैसे ये न्यू डेटाबेस आपने बना लिया तो manipulating data and database, database को अपडेट करना, रिकॉर्ड को इंसर्ट करना, रिकॉर्ड मतलब वैल्यू, डिलीट करना, अपडेट करना, ये सारी चीजें एसक्यूएल में परफॉर्म होती है। It is a very user friendly and domain specific language, user friendly है। अब एसक्यूएल की जरूरत क्यों पड़ी, तो बिजनेस टूल्स में लास्ट टाइम भी हमने इसको बताया, डेटा मैनिपुलेशन में, डेटा टेस्टिंग में, बिग डेटा में, क्वेरी चलाने में, ये सारी चीजें की जरूरत हमको पड़ी। इसको हम उसमें ले लेते हैं। फिर इसकी तो आई चुकी।
अब एडवांटेज हम देख चुके हैं लास्ट उसमें भी कि क्वेरी फास्ट फास्ट क्वेरी चलती है इससे। कोडिंग की ज़रूरत नहीं होती। कोडिंग का मतलब होता है प्रोग्रामिंग की ज़रूरत नहीं होती इसमें। ये सबसे बड़ी बात है। फिर स्टैंडर्डाइज लैंग्वेज है। स्टैंडर्ड मतलब एक फिक्स फॉर्मेट कर रखा सेट, उसके अकॉर्डिंग ये वर्क करता है। प्रीवियस क्लास में हालाँकि मैं बता चुका था। फिर पोर्टेबल है। पोर्टेबल मतलब कहीं भी यूज कर सकते हो। It can be use in programs, in PC, server, laptop, independent of any platform. Any platform मतलब किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे आप काम कर सकते हो। हर ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से अलग-अलग रहती है ये। इंटरेक्टिव लैंग्वेज है, इजी, हर किसी के लिए इजी है लर्न करना। और, आंसर टू कॉम्प्लेक्स क्वेरी, किसी भी चीज़ से प्रॉपरली, क्वेरीज प्रॉपर हैंडल होती है। फिर multiple data view, multiple data view का मतलब होता है आपको अलग-अलग तरीके से व्यू देखना हो तो वो भी आप कर सकते हो। डिसएडवांटेज ये है कि कोडिंग नहीं होती है इसमें। Uh, although SQL has many advantages, still there is few disadvantage. Disadvantage of SQL is complex interface. SQL is a difficult interface that makes user uncomfortable while dealing with database. Database से डील करते हो तो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहता है, वैसे इतना ज़्यादा नहीं रहता। कॉस्टली, थोड़ा सा कॉस्टली रहता है डेटाबेस हैंडल करना, थोड़ा मतलब परचेस करने में कॉस्टिंग ज़्यादा आती है। और पार्शियल कंट्रोल, कुछ चीज़ें हाइड रहती है तो कंट्रोलिंग उसमें नहीं रहती है। ये वाली चीज़ आपकी बात आ रही है। फिर दूसरा है कि एप्लीकेशन, एप्लीकेशन का मतलब होता है कि आप इसकी यूटिलिटी क्या क्या है। तो एसक्यूएल की यूटिलिटी तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एसक्यूएल को कंट्रोल जो करता है वो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर करता है, डीबीए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखने वाली बात है। It is use to deal with many analytical queries to analyse the data and get insights from it. Retrieving information, information को रिट्राइव करता है। और modification, manipulation of data and database, जैसे टेबल में इंसर्ट करना हो, डिलीट करना हो, अपडेट करना हो, तो आप सब चीज़ें कर सकते हो एक साथ। अब बात आ रही है टाइप्स ऑफ एसक्यूएल की, कि एसक्यूएल में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है। तो यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको 11th में भी काम आएगी और 12th में भी।
डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज पहला टाइप, दूसरा टाइप डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, तीसरा टाइप डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, चौथा टाइप ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, पांचवा टाइप डेटा क्वेरी लैंग्वेज। थोड़ा मैं ब्रीफ करता हूँ, फिर आपको समझाते जाऊँगा। डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज का मतलब होता है डेटाबेस क्रिएट करना, टेबल को क्रिएट करना, टेबल को अल्टर करना, टेबल को ड्रॉप करना। डेटा कंट्रोल लैंग्वेज मतलब ग्रांट और रिवोक स्टेटमेंट। मैं बार बार आपको यूज बताते रहूँगा जिससे आपको चीजें समझ में आती जाए। डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज जो दूसरा पॉइंट है उसमें इंसर्ट कमांड चलता है, अपडेट कमांड चलता है और डिलीट कमांड चलता है। डेटा कंट्रोल लैंग्वेज में ग्रांट और रिवोक कमांड चलता है। ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज में आपके कमिट, सेव और रोलबैक पॉइंट चलते हैं। मैं यही बोल रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा ऑड लगेगा बट आपके समझ में आ जाएगा बाद में। तीन चार बार हम इसी चीज को बार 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 रिवाइज करेंगे तो आपको समझ में आता जाएगा। और इंस्टॉलेशन भी मैंने बताया है कि कैसे करते हैं। डेटा क्वेरी लैंग्वेज में इसमें सिलेक्ट क्वेरी चलती है। इसी को मैंने इस फॉर्म में बताया है। देखो आप इसको आप ध्यान से देखोगे सब समझ में आएगा कि डीडीएल में क्या है। ये थोड़ा सा इसमें डीडीएल में ये वाली चीज गड़बड़ दिख रही है। डीडीएल में क्रिएट, अल्टर और ड्रॉप होता है, डीएमएल में इंसर्ट, अपडेट, डिलीट होता है। तो ये ध्यान में रखना, इसमें थोड़ा सा चेंज करना है। डीसीएल ग्रांट और रिवोक सही है, डीएमएल में इंसर्ट, अपडेट, डिलीट है, टीसीएल में कमिट, रोलबैक, सेव पॉइंट है, डीक्यूएल में सिलेक्ट है और डीडीएल में क्रिएट, अल्टर और ड्रॉप है। ये ध्यान में रखने वाली बात है। आगे बढ़े हम। आप डेटाबेस का मैं बता देता हूँ, माई एसक्यूएल के फीचर्स नहीं लेते हुए आप डायरेक्ट डीडीएल। हाँ, अब मैं सबसे पहले अब मैं आपको माई एसक्यूएल पे कैसे जाते हैं वो बता देता हूँ, फिर डीडीएल वगैरह बताता हूँ मैं। ये आप माई एसक्यूएल इंस्टॉल करेंगे तो आप जैसे ही माई एसक्यूएल लिखेंगे, ये माई एसक्यूएल पे आप जाएँगे तो कमांड्स रन होंगे। My SQL client, line client, इसमें रूट यूजर नेम है और रूट ही पासवर्ड है। ये रूट नॉर्मली हम रूट रखते हैं, आप और भी कुछ रखना चाहो तो रख सकते हो।
फिर अगर आपको डेटाबेस देखना है कौन कौन से डेटाबेस है तो सबसे पहला कमांड आप चलाएँगे। Very first command show databases ये सेवन डेटाबेसेस है। तो जब भी डेटाबेस आपको पता होना चाहिए कि डेटाबेस कौन कौन से अवेलेबल है तो उसके लिए कमांड है शो डेटाबेस। फिर शो डेटाबेस के बाद आपको यूज़ करना है, किस डेटाबेस पे आपको काम करना है। मैंने बोला यूज़ डेटाबेस डीएफ। अब आप कोई भी काम कर पाएँगे, किसी भी चीज को आप काम कर पाएँगे। मैं वापस एग्जिट हो रहा हूँ, हम फिर एग्जिट हो रहे हैं और फिर बताएँगे कैसे वर्क करते हैं, पूरा तरीका कैसे आप इंस्टॉल इंस्टॉल करने के बाद ये MySQL, ये आपका है कनेक्टिंग MySQL, MySQL prompt आएगा और यूजर नेम और पासवर्ड देना होता है ये, और बाहर आने के लिए क्विट और एग्जिट। ये आपको जैसे वापस अपन MySQL पे जाते हैं और देखते हैं क्या है MySQL command line. MySQL आप MySQL की साइट से आप इंस्टॉल कर ले, मैंने लास्ट टाइम भी बताया था। मैं फिर एक बार वेबसाइट आपको बता देता हूँ कौन सी वेबसाइट से आप इंस्टॉल करेंगे। ये इस वेबसाइट को आप डाउनलोड पे जाएँगे तो आप ये वेबसाइट मैं ओपन करके बता देता हूँ आपको, या तो आप डायरेक्ट सर्च कर लें या डाउनलोड्स में चले जाएँ। और इसके डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं दे दूँगा ये डाउनलोड, इस लिंक को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मैं भी आपको बता देता हूँ ये इसकी लिंक ये एक तो ये वाली हो गई, और मान लो कि आप नहीं कर पा रहे तो आप MySQL Google पे जाएँगे, MySQL client for Windows, download MySQL installer, ये 8.0, 8.0, 64 बिट। आपके इसमें 32 बिट हो तो 32 बिट करना।
ये लिंक है आपका 32 बिट है तो 32 बिट पे ये ऊपर वाला और सिक्स, ये दोनों में से कोई भी, और 64 बिट है तो 64 बिट के वाला। अब इसके कॉपीराइट ओरेकल कॉर्पोरेशन के पास ही है। ये डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा। और सर्वर करेंगे तो MySQL सर्वर भी इंस्टॉल हो जाएगा। ये, ये इंस्टॉल सर्वर 32 एंड 64 बिट, ये ऊपर से दोनों 64 बिट है। ये वाला आप डाउनलोड कर लेना, जिप फाइल करना हो तो कर लेना। आगे बढ़े हम। मैंने हेल्प देखा था, हेल्प बताया था। ये कोई भी कमांड लिखने के बाद सेमीकोलन लगाना पड़ता है, इस चीज को ध्यान में रखना पड़ता है। Entering and editing commands, ready है न्यू कमांड, न्यू कमांड चलाना है तो चलिए। और ये हेल्प, वापस हम MySQL पे चलते हैं। फिर root, R double O T root, ये MySQL, ये सर्वर कम्युनिटी वाला मैंने इंस्टॉल कर रखा 64 बिट वाला, और ये क्लाइंट है, क्लाइंट पे आपके कमांड चलते हैं। मान लो हेल्प देना है तो H E L P help, ये हेल्प आ गई। Slash C clear the current input statement, जैसे हमने लिखा यूज डी एफ और फिर स्लैश, ये तो यूज आ गया डेटाबेस, शो डेटाबेसेस और स्लैश सी कर दिया तो क्लियर हो गया ये।
Clear the current input statement, जो इस इनपुट स्टेटमेंट वो क्लियर हो जाएगा। हाँ, स्लैश क्यू करेंगे तो एग्जिट हो जाएगा, ये एग्जिट हो गया। वापस जाएँगे माई एसक्यूएल, पासवर्ड दिया, रूट ये दिया। अब हम डेट, मैंने आपको दो वापस में बार बार कमांड बता रहा हूँ। शो डेटाबेसेस, इससे जो भी डेटाबेसेस बने हुए हैं वो शो होता है, नंबर वन। दूसरा, जिस डेटाबेस पे काम करना उस डेटाबेस का नाम, तो यूज करना पड़ता है यूज और डेटाबेस का नाम। जैसे मैंने लिया डीएफ सेमीकॉलन, सेमीकॉलन लगाएँगे तो कमांड पूरा चलेगा। हमेशा डेटाबेस, एक डेटाबेस बनाना होगा और उस डेटाबेस में आपको जाके काम करना होगा। काम करने के लिए यूज कमांड है। कमांड कैंसिल करना तो स्लैश, इसको आगे अपन मैं बताऊँगा कैसे करते हैं। ये देखो, ये शो डेटाबेस मैंने आपको जो कमांड बताया वो, फिर यूज डेटाबेस का नाम, जिस डेटाबेस को लेना है, सिलेक्ट डेटाबेस, जो भी सिलेक्ट, सिलेक्ट हम डेटाबेस जो भी हमने सिलेक्ट करा उसको देखने के लिए। तो देखो मैं उसको दिखाऊं मैं आपको ये कमांड चला के, सिलेक्ट डेटाबेस हमने यूज करा ना, पता पड़ जाएगा किस डेटाबेस को सिलेक्ट करा। या डेटाबेस, सिलेक्ट डेटाबेस, कि आप किस डेटाबेस पे काम कर रहे हो उसके लिए कमांड है सिलेक्ट डेटाबेस। ये शो डेटाबेस, जिस डेटाबेस पे काम करना, जो जो डेटाबेस आपके हैं, यूज डेटाबेस जिस डेटाबेस पे आपको काम करना हो, सिलेक्ट डेटाबेस जिस पे आप काम कर रहे हो, यूज कर रखा है और आपको पता करना आप किस डेटाबेस पे काम कर रहे हो, तो उसके लिए सिलेक्ट डेटाबेस कमांड है। फिर शो टेबल्स, उसके अंदर कौन कौन से टेबल्स हैं, तो शो टेबल्स उसके लिए कमांड है, शो टेबल्स, ये शो टेबल्स उसके अंदर कमांड।
कि डीएफ डेटाबेस में तीन टेबल बनी हुई है जीटीएफ, जीटीएफएल, एसडीएफ। मैं आपको बार बार बताऊँगा जिससे आपको क्लियर होता जाएगा कि किससे किसका यूज क्या है, किस तरह का यूज है, हाउ टू यूज इट। फिर किसी टेबल का स्ट्रक्चर देखना हो तो डिस्क्राइब, जैसे इसमें टेबल है G T S D F, ये, ये टेबल का स्ट्रक्चर। अब मैं फिर आपको वो सारे कमांड फिर बता रहा हूँ, अब अलग-अलग तरीके से बताऊँगा। यहाँ पर मैंने बताया शो डेटाबेस, फिर यूज करा, यूज करने के बाद उसकी टेबल्स देखी, टेबल्स देखने के बाद उसका टेबल का स्ट्रक्चर देखा। इस कमांड्स को मैं वापस एग्जिट क्यूइट करते हैं या एग्जिट करते हैं। अब मैं आपको नए डेटाबेस पे काम करके फिर बता रहा हूँ। MySQL पासवर्ड शो डेटाबेसेस, इससे सारे डेटाबेस शो हो गए। अब मैं आपको टेस्ट नाम का के डेटाबेस पे काम कर रहा हूँ, यूज टी ई एस टी, इस डेटाबेस पे काम कर रहे हैं। अब कैसे पता पड़ेगा हम इसी पे काम कर रहे हैं? सिलेक्ट डेटाबेस करेंगे तो आपको पता पड़ जाएगा। ये सिलेक्ट डेटाबेस पे आप काम करेंगे तो पता पड़ जाएगा। फिर शो टेबल्स, इस डेटाबेस के अंतर्गत टेबल्स कौन कौन सी है? T A B L E S, ये D P T one, D P T two, डम, dummy, E M P one, E M P L one, E M P L detail, employ. फिर अब मान लो EMPL table देखना है आपको, तो डिस्क्राइब EMPL, इससे ये देखो आप दो कॉलम है इसके, S I D S name. ये मैंने जो जो कमांड आपको चलाए हैं वो वापस मैंने दो या तीन बार आपको बता दिए। शो डेटाबेस से डेटाबेस, डेटाबेस क्या होता है पहले ये भी चीज समझो। डेटाबेस के अंदर का टेबल बनती है, डेटाबेस के अंदर ऑब्जेक्ट बनता है, डेटाबेस के अंदर व्यू बनता है। जो भी चीज रखेंगे वो डेटाबेस के अंदर रख रखेंगे। Everything whatever we have to put it that is in the form of database. ये आपका डेटाबेस एम एस एक्सेस में भी बनता है और ओरेकल में भी बनता है, एम एस एक्सेस में भी बनता है और आपका माई एस क्यू एल में भी बनता है। फिर उसको चेंज करके, आ, उसको चेंज करना देखना है तो यूज डेटाबेस, उसको यूज करना जरूरी है। बिना यूज करे हम काम नहीं करेंगे। यूज मैंने करा, सिलेक्ट करके देखना हो तो देख सकते हो, ये ऑप्शनल है, थर्ड पॉइंट ऑप्शनल है। फिर फोर्थ में आप ये देख लो कौन कौन सी टेबल बनी हुई है, और फिफ्थ में आपको देख लो। फिर की कॉन्सेप्ट हम पढ़ेंगे, पर की कॉन्सेप्ट के पहले हम सिलेक्ट वर्जन, सिलेक्ट डेट, ये थोड़े उसके बेसिक कमांड हम चला लें। Select version, select current date, ये हम चला लेते हैं। वर्जन पता पड़ेगा कि सिलेक्ट वर्जन, सेमीकॉलन नहीं लगाएँगे तो कमांड नहीं चलेगा। ये 5.1.42 है कम्युनिटी सर्वर, ये MySQL सर्वर का वर्जन है, ध्यान रखें इस बात को। तो आप भी MySQL सर्वर का 5.1 या ऐसा कुछ इंस्टॉल कर लें। फिर select date, current date, current date के लिए कमांड है करंट डेट, इससे डेट सिलेक्ट हो जाती है, आज की डेट बता रहा हो 18/12। अच्छा, इसमें जो फॉर्मेट है वो ध्यान रखें, डेट का जो फॉर्मेट है Y Y Y Y dash M M dash D D, ये ध्यान में रखने वाली बात। तो मैंने आपको वर्जन बताया, डेट बताया, ये सारे कमांड्स हम कई बार और प्रैक्टिस करेंगे। आप ऐसा मत समझना कि हम अभी देख रहे हैं और अगर बाद में आप प्रैक्टिकली नहीं भी कर पाते हैं तो मैं आपको इतने कमांड्स की प्रैक्टिस करा दूँगा कि आपको याद हो जाएँगे सारे कमांड्स। फिर नेक्स्ट वर्जन हो गया, डेट हो गया। एक नाउ चलता है, नाउ में डेट और टाइम दोनों आ जाती है। आप डेट करोगे ना तो केवल डेट आएगी, इसमें डेट भी आ रहा है और टाइम भी आ रहा है, दोनों में डिफरेंस देखो आप। फिर आगे बढ़े हम। अब इन्होंने मल्टी लाइन बोला है, जैसे अब आप यूजर कौन सा सिलेक्ट करा हुआ है वो देखना है, तो लोकल होस्ट बताता है वो यूजर का। मल्टी लाइन कमांड का मतलब है दो लाइन में आपने कमांड दिया। जैसे मैंने सिलेक्ट नाउ को मैं दो लाइन में दे देता हूँ, ये दो लाइन में दिया। तो मल्टी लाइन कमांड का मतलब ये है, सिलेक्ट यूजर भी चला सकते हैं, यूजर नीचे देख ही रहा है। सिलेक्ट ये रूट वाला यूजर हमने देख ही रखा है। At the rate local host जो बताता है वो करंट मशीन बताता है, लोकल होस्ट जो बताता है वो करंट मशीन बताता है। इस चीज को ध्यान रखना है। फिर आगे बढ़े हम। हाँ, जैसे अब ये यूजर कैंसिल कमांड मैंने उस समय बताया था ना, <coughs> स्लैश सी है, इसको लगा के कर देते हैं हम। सिलेक्ट इंटर करा, यूजर लगाया और स्लैश सी लगा दिया, ये कैंसिल हो गया कमांड।
वो स्लैश थोड़ा गलत लग गया। सिलेक्ट यूज़र ये। अब देखो कोई एरर नहीं है। एरर आती है तो उसमें लिखा हुआ आता है। एक और इंपॉर्टेंट बात है। एरर आती है तो लिखा हुआ आता है। If error will show it will display ये ध्यान में रखने वाली बात। फिर आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम डीडीएल की। डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज तो डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज जो है फाइव कमांड्स ये तो ठीक है। डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज जो है बेसिकली ये बता रहा है। तो डिफाइन डेटाबेस का स्ट्रक्चर या स्कीमा इससे रिलेटेड जो भी कमांड्स होंगे वो डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में आते हैं। डीडीएल का फुल फॉर्म होता है data definition language data definition language Data definition language help you to define the database database structure और schema types of DDL commands. तो पाँच कमांड्स है क्रिएट ड्रॉप अल्टर ट्रंक ये चार तो है ही मेन अल्टर में दो होते हैं। तो क्रिएट कमांड क्या करता है? डेटाबेस को क्रिएट करता है। अभी हम देखेंगे डेटाबेस कैसे क्रिएट होता है। क्रिएट डेटाबेस भी क्रिएट होता है या टेबल भी क्रिएट होती है और डेटाबेस स्ट्रक्चर स्कीमा और टेबल ये तीनों चीज़ें होती है। डेटाबेस भी बन सकता है। स्कीमा मतलब वही structure of the database database structure इसको ब्रैकेट में स्कीमा लिख देते हैं।
ये और table. Drop command remove table and database from RDBMS. तो ड्रॉप कमांड से किसी भी टेबल को डिलीट करना, if you want to delete any table from database तो ड्रॉप कमांड यूज करेंगे। Alter command allow you to alter the structure of the database. We can alter, alter मतलब change the structure. Change the structure का मीनिंग ये है कि आप किसी डेटा टाइप की साइज बढ़ा दो या कोई डेटा टाइप आप लेना भूल गए हो तो आप ऐड कर दो, ये सारी चीजें उसमें अवेलेबल है। <clears throat> फिर एक होता है ट्रंकेट, ट्रंकेट में डिलीट हो जाती है, एक डिलीट भी, ट्रंकेट में डिलीट हो जाती है सारी रोज। हालाँकि ये जो ट्रंकेट टेबल कमांड है ये नॉर्मली आप उसमें भी यूज कर सकते हो डीएमएल में, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज में। फिर डेटाबेस बनाने के लिए क्रिएट डेटाबेस और डेटाबेस का नाम, क्रिएट डेटाबेस और डेटाबेस का नाम। ये तो ये ध्यान में रखने वाली बात है। अब इसका हम डेटाबेस कैसे बनता है इसको हम देख ही लेते हैं। ऊपर ही रखता हूं मैं। हम डेटाबेस नया बना रहे हैं, क्रिएट डेटाबेस और डेटाबेस का नाम बना लेते हैं। मैंने रितेश बना लिया, ये डेटाबेस बन गया। सिंटैक्स क्या है, क्रिएट डेटाबेस और ये डेटाबेस का नाम, ये लिखा ना, ये ऑप्शनल ब्रैकेट होता है, this is called optional bracket. तो यहाँ पे दिया ना क्रिएट डेटाबेस और माय डेटाबेस। अब हमको देखना है कि इस डेटाबेस बना कि नहीं, तो शो देखने के लिए कमांड है हमारे पास show database, B A S E S. देखो ये बना कि नहीं, रितेश डेटाबेस इज क्रिएटेड।
अब उस डेटाबेस के अंदर जाना है तो हमको कौन सा कमांड यूज़ करना पड़ेगा? Which command we have to use it use तो यूज़ रितेश। सेमीकॉलन हमेशा लगाओ, नहीं लगाया तो भी semicolon is compulsory. Show tables, कोई भी टेबल नहीं बनी है। अब टेबल हम बनाएँगे, उसको हम अगले नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अभी हमने डीडीएल का एक ही कमांड देखा है, क्रिएट डेटाबेस। 56 स्लाइड्स तक मैंने आपको MySQL प्रैक्टिकली बताया, कमांड्स कौन-कौन से हैं वो बताया मैंने पूरा। ये डीडीएल कमांड हम देख रहे हैं, डीडीएल में अभी हमने एक ही कमांड देखा है। नेक्स्ट उसमें हम <coughs> दूसरे भी कमांड देखेंगे। मैं फिर आपको <coughs> बता रहा हूँ उसमें अपन ने क्या-क्या देखा। डेटाबेस कैसे देखते हैं, शो डेटाबेस, क्रिएट कैसे करते हैं, क्रिएट डेटाबेस, ये सब डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज के पार्ट हैं। इसमें कैलकुलेशन और वो सारी चीजें ये देखी जाती हैं। दूसरा <clears throat> आ, आपको टेबल देखना तो शो टेबल कमांड आपके पास है। टेबल कैसे बनाते हैं उसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। Will see the next slide. तो ये ध्यान में रखने वाली बात है। और आपका कोई भी लेक्चर अगर ऐसा कुछ छूट रहा है तो हम उसको <clears throat> प्रीवियस लेक्चर आप उसको देख सकते हो, अगर आपका ऐसा कुछ छूट रहा है या आप उसको नहीं देख पा रहे हैं। वैसे वीडियो में आप कंटिन्यूस वीडियो देखते रहेंगे तो आपको लिंक मिलती रहेगी, चेंजेस होते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही। कोई प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दें या ग्रुप में लिख दें <coughs> या मैसेज कर सकते हैं पर्सनली। आज के लिए इतना ही। Thank you.